नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class में। दोस्तों, यदि आप राजस्थान के अंदर स्कूल या फिर कॉलेज के विद्यार्थी हैं तो आप सबको यह अच्छे से पता होगा कि RBSE board जल्द ही आपका महात्मा गांधी सर्वोदय विचार परीक्षा का पेपर लेने वाला है। अब ऐसे में काफ़ी विद्यार्थियों ने ना तो इस एग्ज़ाम की तैयारी के लिए कोई बुक पढ़ी है और ना ही सिलेबस को कभी आंखों से देखा है। तो अब उन विद्यार्थियों की ये चिंता है कि हम पेपर में करेंगे तो करेंगे क्या। तो दोस्तों, आप टेंशन मत लीजिए, पहली बात तो ये, क्योंकि मैं इस वीडियो में आप सबके लिए सर्वोदय विचार परीक्षा के 20 ऐसे Most Important Questions लेकर आया हूं जिनका आपके पेपर में आने का चांस 100% है। तो इसलिए दोस्तों, आप मेरी सलाह मानिए, आप अपने पेपर को देने से पहले मेरे इन सभी प्रश्नों को जरूर पढ़कर जाना। आपका दोस्तों पेपर जो है वो बहुत अच्छा होने वाला है। दोस्तों, तो चलिए अब हम देखते हैं हमारे इस पेपर का पहला प्रश्न, जिसमें आपसे पूछा गया है कि यह कथन किसने कहा कि ऐसे जियो जैसे तुम कल मरने वाले हो और ऐसे सीखो कि तुम हमेशा के लिए जीने वाले हो। तो दोस्तों, आप सबको पता होगा कि ये जो सर्वोदय विचार परीक्षा है उसमें आपसे गांधी जी का जो जीवन है और जो गांधी जी ने भारत को किस प्रकार से आज़ादी दिलाई, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों, यदि आपको प्रश्न के ऑप्शन में महात्मा गांधी जी मिले तो आप सीधा सीधा उस पर टिक कीजिएगा, आप आपका जो उत्तर है वो 100% करेक्ट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसमें महात्मा गांधी जी से संबंधित प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। तो देखिए, इसमें यह कथन किसने कहा, तो दोस्तों ये कहा था महात्मा गांधी जी ने। तो इस प्रकार से पहले का जो ए ऑप्शन है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाला है। दोस्तों, तो चलिए अब हम आगे चलते हैं। हमारे पास में अब इस पेपर का दूसरा प्रश्न आता है। इसमें आपसे यह पूछा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और गांधी जयंती कब मनाई जाती है। तो दोस्तों, भारत के बच्चे बच्चे को पता है कि जो भारत में गांधी जयंती है ना, वो हर साल 2 अक्टूबर को मनाई जाती है। कब मनाई जाती है दोस्तों? 2 अक्टूबर को मनाई जाती है। और दोस्तों, आपको ये भी पता होना चाहिए जो गांधी जी थे ना, वो यहाँ पर अहिंसा को सपोर्ट करते थे, यानी कि नॉन वायलेंस को सपोर्ट करते थे। वो चाहते थे कि पीसफुली हर काम हो जाए, शांति से हर काम हो जाए, ठीक है ना। तो दोस्तों, गांधी जयंती और अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस यानी कि इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे वो दोस्तों हर साल भारत में 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो इस प्रकार से दूसरे का जो डी ऑप्शन है वो दोस्तों बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आगे देखते हैं। हमारे पास में अब इस पेपर का तीसरा प्रश्न है वो आता है। इसमें आपसे पूछा गया है कि महात्मा गांधी ने ऑन टू दिस लास्ट को गुजराती में अनुवाद करने पर शीर्षक को क्या नाम दिया था। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो ऑन टू दिस लास्ट है ना, ये एक इंग्लिश राइटर की बुक का नाम है, ठीक है ना। दोस्तों महात्मा गांधी जी ने ऑन टू दिस लास्ट जो बुक है इसका गुजराती में अनुवाद किया। क्या किया? गुजराती में अनुवाद किया। तो दोस्तों गुजराती में ट्रांसलेशन करने के बाद में ऑन टू दिस लास्ट का मतलब बनता है सर्वोदय। क्या मतलब बनता है? सर्वोदय। और दोस्तों आपकी परीक्षा का नाम भी क्या है? सर्वोदय विचार परीक्षा। तो इस प्रकार से ऑप्शन में देख लेना, आपको दोस्तों उत्तर वहीं मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से तीसरे का जो सी ऑप्शन है वो दोस्तों बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों तो चलिए अब हम आगे चलते हैं। हमारे पास में अब इस पेपर का चौथा जो प्रश्न है वो आता है। इसमें आपसे पूछा गया है कि महात्मा गांधी जी का जो जन्म है वो किस स्थान पर हुआ था। तो दोस्तों महात्मा गांधी जी का जन्म गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। तो इसमें आप देख सकते हैं पोरबंदर लिखा हुआ है। तो दोस्तों ये पोरबंदर क्या है? महात्मा गांधी जी का बर्थ प्लेस है। तो इस प्रकार से दोस्तों चौथे का जो ए ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन बी यहाँ पे इनकरेक्ट होने वाला है, मध्य प्रदेश में नहीं हुआ था दोस्तों, गुजरात के पोरबंदर में महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था। दोस्तों तो अब आप चौथे प्रश्न के नीचे पांचवा जो प्रश्न है उसे देख सकते हैं। इसमें आपको यह बताना है कि गांधी जी का नाम निम्नलिखित में से किस नारे से जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों आप सब जानते हैं कि भारत की आज़ादी में महात्मा गांधी जी का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण योगदान था, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो भारत के अंदर अंग्रेज आए हुए थे उनको भगाने का जो कार्य है वो मुख्य रूप से महात्मा गांधी जी ने किया था। दोस्तों महात्मा गांधी जी ने भारतीयों को कह दिया था यदि आपको अंग्रेजों को भगाना है तो उनसे लड़ाई करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो इस प्रकार से करो या मरो का नारा है वो महात्मा गांधी जी ने दिया था। ये दोस्तों महात्मा गांधी जी का नारा है। तो दोस्तों पांचवें का जो ए ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। गांधी जी का नारा था करो या मरो। तो चलिए दोस्तों अब हम आगे देखते हैं। हमारे पास में अब इस पेपर का छठा प्रश्न आता है। इसमें आपसे यह पूछा गया है कि महात्मा गांधी और उनके स्वयंसेवकों ने दांडी मार्च कब से शुरू की थी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, महात्मा गांधी और उनके स्वयंसेवकों ने दांडी मार्च जो है वो यहाँ पर सन 1930 में शुरू किया था उसको। तो इस प्रकार से छठे का जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाने वाला है। इसी के साथ दोस्तों आप छठे प्रश्न के आगे सातवां जो प्रश्न है उसे देख सकते हैं। इसमें आपसे पूछा गया है कि महात्मा गांधी और उनके स्वयंसेवकों ने साबरमती आश्रम से दांडी तक की यात्रा को कितने दिनों में तय किया था। तो दोस्तों अब आपको पता चल गया होगा कि महात्मा गांधी और उनके जो हेल्पर थे उन्होंने साबरमती आश्रम से दांडी तक की पैदल यात्रा की थी, उसे हम क्या कहते हैं? दांडी मार्च कहते हैं। और दोस्तों ये जो पैदल यात्रा थी ना, इसको दोस्तों लगभग यहाँ पे 24 दिन लगे थे। कितने दिन लगे थे? 24 दिन लगे थे। तो इस प्रकार से सातवीं का जो ए ऑप्शन है वो दोस्तों बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा।
दोस्तों तो अब आप आगे देखिए, हमारे पास में इस पेपर का आठवां प्रश्न आता है। इसमें आपसे पूछा गया है कि साबरमती आश्रम कहाँ पर स्थित है। तो दोस्तों साबरमती जो आश्रम है ना वो अहमदाबाद में स्थित है। और दोस्तों अहमदाबाद आपको पता ही है कहाँ पर है। दोस्तों अहमदाबाद है गुजरात में। कहाँ पर है दोस्तों? गुजरात में, जहाँ पर नरेंद्र मोदी स्टेडियम बना हुआ है, ठीक है ना। और दोस्तों मैंने आपको कहा भी था कि गुजरात के पोरबंदर में क्या हुआ है, महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ है। ये दोस्तों आपको बातें याद रखनी है। गुजरात यहाँ पर भारत का बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेट है महात्मा गांधी जी के नज़रिए से। तो इस प्रकार से दोस्तों साबरमती आश्रम कहाँ होने वाला है, अहमदाबाद में होने वाला है। तो आठवें का जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों अब आप आगे देखिए, हमारे पास में अब इस पेपर का नौवां जो प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको यह बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक महात्मा गांधी जी द्वारा लिखी गई है। दोस्तों तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि महात्मा गांधी जी ने अपने जीवन में कई पुस्तकें लिखी। जैसे कि यहाँ पर आप ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन नंबर ए में बताया गया है सत्य के साथ मेरे प्रयोगों की कहानी, the story of my experiments with truth. ये दोस्तों महात्मा गांधी जी की बहुत ही फेमस बुक है। इसे दोस्तों यहाँ पर राहुल गांधी जी और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी दोनों पढ़ चुके हैं और वो दोस्तों लोगों को सजेस्ट भी करते हैं कि आप इस पुस्तक को जरूर पढ़ें, ठीक है। इसी के साथ बी ऑप्शन देखिए, हिंद स्वराज, ये भी दोस्तों महात्मा गांधी जी की बहुत ही फेमस बुक है। उसी के साथ सी ऑप्शन देखिए, सत्याग्रह, ये भी दोस्तों महात्मा गांधी जी द्वारा लिखी गई पुस्तक है। तो दोस्तों इस प्रकार से ये तीनों क्या हैं, महात्मा गांधी जी द्वारा लिखी गई बुक्स हैं। तो इसमें आप डी ऑप्शन देखिए, उपरोक्त सभी क्या है वो यहाँ पर करेक्ट आंसर होने वाला है। चलिए अब हम आगे देखते हैं इस पेपर का दसवां प्रश्न, जिसमें आपसे यह पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन भारत में महात्मा गांधी जी का पहला आंदोलन था। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, भारत में वैसे तो महात्मा गांधी जी ने कई आंदोलन लड़े, लेकिन महात्मा गांधी जी का भारत में जो पहला आंदोलन है ना वो था चंपारण सत्याग्रह आंदोलन। कौन सा था? चंपारण सत्याग्रह आंदोलन। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो चंपारण है ना वो किसी जगह का नाम है, ठीक है ना। और दोस्तों अब आप ये मत समझ लेना कि चंपारण गुजरात में है, नहीं दोस्तों चंपारण गुजरात में नहीं है, जबकि चंपारण बिहार स्टेट में है। तो इस प्रकार से आपसे वैसे प्रश्न में तो ये पूछा गया था कि भारत में महात्मा गांधी जी का पहला आंदोलन कौन सा था, तो वो था चंपारण सत्याग्रह आंदोलन। तो दसवें का जो ए ऑप्शन है वो यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होने वाला है। तो अब आप आगे देखिए, हमारे पास में अब इस पेपर का ग्यारहवां जो प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको यह बताना है कि 1920 में महात्मा गांधी ने किस आंदोलन की शुरुआत की थी। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, सन 1920 में महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत है वो की थी, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट है उसकी शुरुआत की थी। तो इस प्रकार से दोस्तों ग्यारहवीं का जो सी ऑप्शन है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाला है।
इसी की आगे दोस्तों अब आप इस पेपर का जो बारहवां प्रश्न है उसे देखिए। इसमें आपको ये बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्धरण, उद्धरण का मतलब यहाँ पर स्टेटमेंट से है, यानी कि कौन सा स्टेटमेंट महात्मा गांधी जी द्वारा लिखा गया है। तो दोस्तों इसमें आप बारहवें का ए ऑप्शन देखिए, आज़ादी का कोई अर्थ नहीं है यदि इसमें गलतियां करने की आज़ादी शामिल ना हो। तो दोस्तों ये जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पर महात्मा गांधी जी ने दिया था, तो यहाँ पर ये क्या है, इनका स्टेटमेंट है। बी ऑप्शन देखिए, पहले वो आपको अनदेखा करेंगे, फिर वे आप पर हंसेंगे, फिर वे आपसे लड़ेंगे और फिर आप जीत जाएंगे। तो दोस्तों ये जो कथन है ना वो भी महात्मा गांधी जी ने ही कहा था। ठीक है, चलिए आगे वाले ऑप्शन देखते हैं। तो दोस्तों अगला जो हमारे पास में सी ऑप्शन आता है उसे देखिए, क्रूरता का उत्तर क्रूरता से देने का अर्थ अपने नैतिक व बौद्धिक पतन को स्वीकार करना है। तो दोस्तों ये जो कथन है ना वो भी महात्मा गांधी जी ने ही कहा था। तो इस प्रकार से दोस्तों ए कथन, बी कथन और सी कथन तीनों महात्मा गांधी जी द्वारा कथित हैं। तो इस प्रकार से डी ऑप्शन देखिए, उपरोक्त सभी दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर होने वाला है बारहवें प्रश्न का। दोस्तों तो अब आप आगे देखिए, हमारे पास में इस पेपर का जो तेरहवां प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको यह बताना है कि 1982 की फिल्म गांधी में महात्मा गांधी का किरदार किसने निभाया था। तो दोस्तों आप सबको बताना चाहूँगा, सन 1982 में एक फिल्म आई थी, उसका नाम था गांधी। दोस्तों इस गांधी फिल्म में महात्मा गांधी जी का जो किरदार है वो किसने निभाया ये आपको बताना है। तो दोस्तों महात्मा गांधी जी का जो किरदार है वो इस फिल्म में निभाया था बेन किंग्सले ने। किसने निभाया? बेन किंग्सले ने। तो इस प्रकार से तेरहवें का जो ए ऑप्शन है वो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों तो अब आप तेरहवें प्रश्न के नीचे जो चौदहवां प्रश्न है उसे देख सकते हैं। इसमें आपको यह बताना है कि महात्मा गांधी जी की हत्या कब हुई थी। तो दोस्तों महात्मा गांधी जी की जो हत्या है ना वो हुई थी 30 जनवरी 1948 में। ठीक है ना, 30 जनवरी 1948 में महात्मा गांधी जी की हत्या हुई थी, उनको मारा गया था। तो इस प्रकार से चौदहवें का जो बी ऑप्शन है वो दोस्तों बिल्कुल सही उत्तर होने वाला है। तो अब आप चौदहवें प्रश्न के आगे देख सकते हैं, पंद्रहवां प्रश्न आता है। इसमें आपको यह बताना है कि महात्मा गांधी जी को दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन से फेंका गया था। दोस्तों तो मैं आपको बताना चाहूँगा, महात्मा गांधी जी को साउथ अफ्रीका के रेलवे स्टेशन से लोगों ने फेंक दिया था। दोस्तों उस रेलवे स्टेशन का नाम था पीटर मारिट्सबर्ग्स। क्या नाम था? पीटर मारिट्सबर्ग्स। ठीक है ना। तो इस प्रकार से पंद्रहवें का जो बी ऑप्शन है वो दोस्तों बिल्कुल सही उत्तर होगा।
तो दोस्तों अब आप आगे देखिए, हमारे पास में इस पेपर का जो सोलहवां प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको कहा गया है कि महात्मा गांधी जी की समाधि स्थल को क्या कहते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, भारत के अंदर अभी जो महात्मा गांधी जी का जो समाधि स्थल है ना, वो दोस्तों दिल्ली में है। कहाँ पर है? दिल्ली में। और दोस्तों इस समाधि स्थल को दिल्ली में कहते हैं राजघाट। क्या कहते हैं दोस्तों? राजघाट। तो इस प्रकार से महात्मा गांधी जी का जो समाधि स्थल है उसे राजघाट कहा जाता है। तो यहाँ पर सोलहवें का जो ए ऑप्शन है वो दोस्तों बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाला है। दोस्तों तो अब आप इस पेपर में सोलहवें प्रश्न के आगे सत्रहवां जो प्रश्न है उसे देख सकते हैं। इसमें आपको यह बताना है कि करो या मरो यानी कि डू और डाई नारे का संबंध किस आंदोलन से है। तो इस प्रकार से जो आंदोलन की शुरुआत की गई थी भारत से अंग्रेजों को निकालने की, वो था दोस्तों अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन। क्या नाम था? अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है ना। तो इस प्रकार से करो या मरो वाली स्थिति थी। तो दोस्तों यहाँ पे सत्रहवें का जो तीसरा ऑप्शन है सी, वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों तो अब आप इस पेपर का जो अठारहवां प्रश्न है उसे देख सकते हैं। इसमें आपको यह बताना है कि किसे अमेरिकन गांधी के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों अमेरिकन गांधी के रूप में जाना जाता है मार्टिन लूथर किंग को। किसे जाना जाता है? मार्टिन लूथर किंग को ये अमेरिकन गांधी कहलाते हैं। तो यहाँ पर अठारहवें का जो पहला ऑप्शन है वो दोस्तों बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो अब आप अठारहवें प्रश्न के आगे उन्नीसवां प्रश्न देखिए। इसमें आपको यह बताना है कि महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे। तो दोस्तों महात्मा गांधी जी के जो पॉलिटिक्स वाले गुरु थे ना, उनका नाम क्या था? उनका नाम था गोपाल कृष्ण गोखले। क्या नाम था? गोपाल कृष्ण गोखले। तो इस प्रकार से ये कहते हैं महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे। तो उन्नीसवीं का जो चौथा ऑप्शन है वो दोस्तों बिल्कुल सही आंसर होगा। दोस्तों तो चलिए अब हम इस पेपर का अंतिम और बीसवां प्रश्न देखते हैं। इसमें आपको कहा गया है कि गांधी जी के अनुसार इस्लाम शब्द का अर्थ क्या होता है। यानी कि दोस्तों गांधी जी के अकॉर्डिंग इस्लाम वर्ड का मीनिंग क्या है ये दोस्तों आपको बताना है। तो मैं आपको बता दूं, गांधी जी के अनुसार इस्लाम शब्द का अर्थ होता है शांति, सुरक्षा एवं मुक्ति। यानी कि दोस्तों पीस, सिक्योरिटी एंड लिबरेशन, ये दोस्तों गांधी जी के अकॉर्डिंग इस्लाम शब्द का अर्थ है। तो दोस्तों यहाँ पर बीसवें का जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा।
दोस्तों, तो इस प्रकार से मैंने आपको इस वीडियो के अंदर सर्वोदय विचार संस्कार परीक्षा के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बताए। दोस्तों, मुझे पूरी आशा है और पूरा विश्वास है कि इन्हीं 20 प्रश्नों में से आपका जो पेपर है वो बनने वाला है। तो दोस्तों, यदि आपको ये प्रश्न पसंद आए हों तो इस वीडियो को लाइक कर देवें, चैनल को सब्सक्राइब कर देवें और साथ ही यदि आपका कोई फ्रेंड है जिसका सर्वोदय विचार परीक्षा का पेपर होने वाला है तो दोस्तों उसे भी ये वीडियो शेयर कर देवें ताकि दोस्तों वो भी ये इंपॉर्टेंट प्रश्न पढ़ लेवे। तो दोस्तों, अब इस वीडियो में तो इतनी ही जानकारी थी। अब मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।